तो एक बाइट Khamman, एक टुकड़ा कांदा और एक बाइट मिर्ची का। तो भैया ये है द वर्ल्ड फेमस गुजरात का Khamman, जो कि ढोकला भी कहते हैं, बट हाँ अब लोग कहते हैं तो उनका क्या कर सकते हैं, बट ये Khamman है बहुत ही सॉफ्ट और हेल्दी और स्पॉन्जी, breakfast के लिए बेस्ट रेसिपी है। तो यहाँ पे 200 ग्राम हमने चने का डाल लिया है। यहाँ पे रेसिपी शुरू कर देता हूँ मैं, कोई टाइम पास नहीं करना चाहता हूँ। इसे 3-4 घंटा भिगा लेना, यानी इसे स्टार्ट करने के लिए आपको एक दिन पहले से शुरुआत करनी पड़ेगी, ठीक है। इसे भिगोने के बाद में आप इसमें आधा कप पानी डाल के इसे पीस लेना, और पीसने के दौरान एक चीज़ याद रखना है, इसे दरदरा रखना है, एकदम मतलब पूरा दरदरा भी नहीं है, यूँ समझो 90% इसे पीसना है, ठीक है। बाकी का जो 10% है हल्का हल्का दरदरा रखना है। इसे एक बाउल में हम पूरी रात के लिए रेस्ट कर देंगे, ठीक है। तब क्या होगा, इसका जो साइज़ है ये डबल हो जाएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट यही है, मतलब यूँ समझो कि आपको, अ, कल पाँच, मतलब आज 5 बजे से स्टार्ट करना है कल सुबह के लिए, ठीक है। इसमें हम डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर आधा चम्मच, 2 चम्मच दही, खट्टी वाली दही, और यहाँ पे हमने अदरक और मिर्ची को पीस लिया, आधा चम्मच हल्दी और 2 चम्मच तेल, नमक स्वाद अनुसार। इसे अच्छे से पीस लेना है। लास्ट में, लास्ट में हमें डालना है Baking Soda आधा चम्मच, मतलब हमने 200 ग्राम चने का डाल लिया है, इस हिसाब से हमें Baking Soda आधा चम्मच लेना है। यहाँ पे एक बेकिंग टिन, जिसमें मतलब यूँ समझो कि हमने इडली के स्टीमर में हम बना रहे हैं ना, बस वैसे आप चाहो तो कढ़ाई में भी बना सकते हो, मैं दोनों में बना रहा हूँ तो मैं आपको दोनों बता दूंगा, ठीक है। तो आप यहाँ तो कढ़ाई में इस्तेमाल करो, जैसे कि मैंने यहाँ पे नीचे पानी रख के एक स्टैंड रख दिया कढ़ाई में और यहाँ पे ऊपर से ढक दिया है। और इसी तरह से मैंने इडली के स्टीमर में भी बनाया है, यहाँ पे पानी नीचे है और यहाँ पे प्लेट रख के इसे ढक दिया है। एग्जैक्ट इसे 15 मिनट मीडियम फ्लेम या तो स्लो फ्लेम, हाई फ्लेम बिल्कुल भी मत करना, ठीक है। 15 मिनट तक इसे पकाने के बाद में अगर आपको ये लगे कि ये थोड़ा सा मतलब कच्चा है तो प्रॉब्लम की क्या ज़रूरत है, थोड़ा सा और ढको और एक आध मिनट के लिए और पका लो, क्योंकि अंदर से वैसे भी वो गर्म है। बस ये आपका हो गया डन। तो इसे निकाल लीजिए और जब तक ये रूम टेम्परेचर ना आए, ठंडा ना हो जाए, तब तक इसे नॉर्मली साइड में रख दीजिए और फिर कट कर दीजिए इसे, क्योंकि, अ, वैसे गरम-गरम में ये पूरा चिपकू चिपकू हो जाएगा, थोड़ा ठंडा रखिए। अब लगाएंगे भैया Tadka, ठीक है। तड़के में हमने 3 चम्मच तेल लिया, यहाँ पे 1 चम्मच सरसों लिया है, आधा चम्मच हींग लिया है, इंपॉर्टेंट है। और मिर्ची देखो, ये पूरे प्रोसेस में मिर्ची हमने बिना तीखे वाली ली है, तो बिना तीखे वाली मिर्ची बहुत टेस्टी होने वाली है। तो वैसे आप तीखा लोगे तो इतना मज़ा नहीं आने वाला, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पे चीनी का बहुत ज़रूरी रोल प्ले, क्योंकि भैया अगर गुजरात का आइटम बना रहे हो ना तो चीनी चाहिए आपको, चीनी ज़्यादा नहीं है, बट एक, एक जादुई मिठास लाने के लिए, ठीक है। बस इसके ऊपर हम Tadka लगा देंगे। अगर आप चाहो तो Khamman को ये मतलब ये पीसेस को निकाल के कढ़ाई में भी इस तरह से आप Tadka लगा सकते हो, बट ये अच्छा ट्रिक है, ठीक है। अब बस प्लेटिंग करो। तो प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, अगर मैंने समझाया है तो please like share comment and अगर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब, क्योंकि ऐसे वीडियोस मैं लाते रहता हूँ।
और टाइम पास बिल्कुल नहीं है वीडियो में, ये बहुत ही सॉफ्ट है और the best recipe for breakfast. मैंने कहा ना हेल्दी बहुत है, सुबह सुबह का नाश्ता मतलब Khamman. Dhokla नहीं है ये, ठीक है, ढोकला अलग है। ढोकला चाहिए तो मैं नीचे कमेंट कीजिए, मैं वापस ढोकला बना के बताऊंगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।